पदर्मची जब से ऑक्सीजन का संकट शुरू हुआ है मेरे फोन बज़ते रहते हैं कभी कोई अस्पताल कहता है कि 3 घंटे की ऑक्सीजन बची है कभी कोई अस्पताल कहता है कि 2 घंटे की ऑक्सीजन बची है हम कारण जानने की कोशिश करते हैं तो पता चलता है कि पीछे किसी राज्जे ने दिल्ली के लिए उक्सीजन लाने वाले ट्रक को रोक रखा है। साधनों पे तो 130 करोड लोगों का अधिकार है ना। अगर दिल्ली में ऑक्सीजन की फैक्टरी नहीं है तो क्या दिल्ली के दो क्रोड लोगों को ऑक्सीजन नहीं मिलेगी जिस राज्य में ऑक्सीजन की फैक्टरी है क्या वो दिल्ली की ऑक्सीजन रोक सकते हैं अब बोलिये से, जनता से ज़्यादा आपको अपने कुर्सी प्यारिये ना हमारे दिल्ली के किसी अस्पताल में एगर एक घंटे की आदे घंटे की दो घंटे की ऑक्सिजन बच जाएगा अरे बोलना बुढ़े हैं बोलती की बंद हो गई हैं सर्, हम अपने लोगों को मरने के लिए तो नहीं छोड़ सकते इसे पाल्टी की मिटिंग समझके फस गया आपका आइडिया है ओक्सीजन एक्सप्रेस शुरू करने गा वो ओक्सीजन एक्सप्रेस शुरू करके वेस्ट बंगॉल और उडिसा से हमें ऑक्सीजन दिलवाई जाए आइडिया ने अल्राइड़ी चल रहा है सर दिल्ली तक को निया पहुंट वारी है, दिल्ली तक नहीं आरहा है, अब सर चेंदर सरकार ने अदेश जारी किये हैं कि एक मई से राज्य सरकार थैधे को रोना वैकषिन खरीड सकती हैं, इसके बाद एक वैकषिन की कम्पणी ने अपने रेट जारी किये हैं, कि वो पर्णपरा है हमारे जो प्रोटोकॉल है उसके बहुत खलाफ हो रहा है कि कोई मुख्यमंत्री ऐसी इन हाउस मीटिंग को लाइव टेलीकास करें पूरा कपूरा भो डाला है